हेलो फ्रेंड्स, कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करता हूं बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों, आज हम बात करने वाले हैं UPPCS 2022 और समीक्षा अधिकारी, सहायक समीक्षा अधिकारी दो हज़ार बाईस, इन दोनों वैकेंसी के बारे में लोग बात करेंगे। और हमारा मूल बिंदु जो होगा वो होगा सिलेबस पर डिस्कशन, यानी कि जो UPPCS की प्रारंभिक परीक्षा आपकी 12 जून को है, ठीक है, होने ही वाली है और जल्दी बहुत कम समय बचा हुआ है और लगभग दो महीने समय बचा हुआ आप देख रहे हैं। तो इन दो महीनों में यानी कि 60 दिनों में आप जीएस के कौन-कौन से टॉपिक को टच करें, क्या पढ़ें क्या ना पढ़ें और किन टॉपिक को पढ़ना बहुत ज़रूरी है, तो उस पर हम लोग आज बहुत ही विस्तार से बात करेंगे और आपको एक-एक बिंदु एक-एक चीज़ समझाएंगे कि आपको क्या-क्या पढ़ना है। और अगर आप इस रणनीति को फॉलो करते हैं तो ये मेरा दावा है कि आपका प्री नहीं रुकेगा। और यही बात हम कहेंगे R O A R O 2022 के लिए, जो लोग 2022 की तैयारी कर रहे हैं, किसी कारणवश उनका 2021 में प्री नहीं हो पाया है, वो लोग इस रणनीति को फॉलो करें। जो लोग नए हैं उन्हें थोड़ा सा विस्तार से पढ़ना होगा, लेकिन जो पुराने हैं, पहले से तैयारी कर रहे हैं, उन्हें इन्हीं टॉपिक को टच करना होगा, इन पर ज़्यादा फोकस करना होगा और ऐसा करके आप अपनी प्रारंभिक परीक्षा को आराम से पास कर सकते हैं, ठीक है। तो थोड़ा सा वीडियो लंबा होगा, लेकिन आपको हम पूरी चीज़ें विस्तार से बताएंगे कि आपको हिस्ट्री में geography, polity, economics, science, UP special, जनगणना, ये सारी चीज़ें आपको कैसे पढ़नी है और किन-किन टॉपिक पर आपको कितना ध्यान देना है, किस टॉपिक का कितना वेटेज होगा और कहाँ से कैसे प्रश्न पूछे जाते हैं, तो इस पर हम लोग आज बहुत ही विस्तार से चर्चा करेंगे, ठीक है। चलिए तो फिर शुरुआत करते हैं हम लोग सबसे पहले हिस्ट्री से, यानी कि इतिहास से शुरुआत करते हैं। इतिहास, भूगोल, राज्य व्यवस्था, अर्थव्यवस्था, विज्ञान, पर्यावरण, ये सारी चीज़ें आपको बताएंगे यहाँ पर। देखिए इतिहास में क्या है ना, इतिहास में लगभग अगर पीसीएस की बात की जाए तो 18, 20 या 22 क्वेश्चन पूछे जाते हैं। कभी-कभी संख्या थोड़ी बहुत, मतलब कि 20-22 के आसपास प्रश्न रहते हैं तीनों हिस्ट्री को मिला करके, ठीक है। और काफ़ी बड़ा वेटेज है हिस्ट्री का, और कभी-कभी तो ये प्रश्न 25 भी हो जाते हैं, ऐसा नहीं है। तो हिस्ट्री को हम छोड़ नहीं सकते हैं। हाँ ये है कि कभी-कभी हिस्ट्री से दो चार प्रश्न ऐसे आ जाते हैं जो एकदम से लगता है कि अनसुने हैं, मतलब कभी सुना ही नहीं, एकदम से नए प्रश्न बना दिए जाते हैं। मतलब कुछ होता है, मतलब कुछ एग्जामिनर ऐसे होते हैं, पेपर सेटर, मतलब वो एकदम से बिल्कुल नई चीज़ें खोज के लाते हैं, पता नहीं कौन सी किताब से लाएंगे, आपको ढूंढे भी नहीं मिलेगा, आप नेट पर खोजेंगे आपको नहीं मिलेगा, ठीक है। तो अगर परीक्षा में ऐसे दो चार प्रश्न आ जाते हैं हिस्ट्री से, तो उससे घबराने की आवश्यकता आपको बिल्कुल भी नहीं है। आप चाहें तो उनको छोड़ भी सकते हैं, कोई फर्क नहीं पड़ेगा उनसे, ठीक है। मान लो 20 प्रश्न आए और 20 में आपको 3-4 प्रश्न एकदम से उलझाऊ टाइप के हैं, मतलब एकदम से झुंझलाहट हो रही देख करके, तो आप उनके पीछे मत पड़िए, उनको छोड़ दीजिए, क्योंकि उन तीन चार प्रश्नों से कुछ भी आपका बिगड़ने वाला नहीं है। अगर 20 में से अगर आपने 15-16 भी सही कर लिए इतिहास के प्रश्न, तो समझो कि आप बहुत अच्छे, बहुत ही अच्छी स्थिति में आ गए हैं। इसलिए अगर नए प्रश्न किसी भी विषय से बन जाते हैं, कभी-कभी हिस्ट्री और ज्योग्राफी से ही बनते हैं, बाकी तो लगभग वही रहता है जो परीक्षा में बार-बार पूछा गया है या सिलेबस से ही रहता है। तो हिस्ट्री ज्योग्राफी में अगर ऐसा होता है कि ऐसे झुंझलाहट वाले प्रश्न हैं, अनसुने प्रश्न हैं, नए प्रश्न हैं, आपके मतलब एकदम से ऊपर से जा रहे हैं, तो उनको जाने दो, रोकने का प्रयास बिल्कुल भी मत करो। और अगर उनको रोकने का प्रयास करोगे तो आप अन्य प्रश्नों में रुक जाएंगे। इसलिए 20 में से अगर 4-5 प्रश्न ऐसे हैं तो उनको छोड़ दो, मत करो उनको, मत रिस्क लो उन पर। लेकिन आप 15-16 प्रश्न जो आपको आ रहे हैं उनको अच्छे तरीके से आप करके आइएगा, ठीक। सबसे पहले बात करते हैं हम लोग सिंधु घाटी सभ्यता की, जिसको हम सिंधु सभ्यता कहते हैं, हड़प्पा सभ्यता भी कहते हैं या सिंधु घाटी की सभ्यता कहते हैं। तो सिंधु, सिंधु घाटी सभ्यता में जो विभिन्न स्थल हैं, बहुत सारे स्थल जैसे कि मोहनजोदड़ो है, ठीक है, कालीबंगा है, लोथल है, बहुत सारे ऐसे स्थल हैं, को कुछ तो भारत में है, कुछ पाकिस्तान में, कुछ अन्य देशों में चले गए हैं। तो जो विभिन्न स्थल हैं उनके नाम, ठीक है, और उनकी खोज किसने की है और उनसे कौन-कौन सी वस्तुएं प्राप्त हुई हैं, ये आपको पता करना है। सिंधु घाटी सभ्यता की कौन-कौन सी नदियां थी उस समय में, वो पता करनी है। और जो स्थल और उनके खोजकर्ता, जैसे कि आपकी राय बहादुर दयाराम साहनी है, बहुत सारे लोग हैं, ठीक है, कि किस स्थल की और किस सन में, सन भी याद रखिएगा कि किस सन में किस स्थल की किसके द्वारा खोज की गई थी, यानी कि खोजकर्ता। तो इतनी बातें आपको पढ़नी, बहुत ज़्यादा पढ़ने की आवश्यकता नहीं है। दो महीने बचा हुआ, साठ दिन बचा हुआ, इतनी चीज़ें आप पढ़ पाएंगे, इससे ज़्यादा पढ़ने का प्रयास करेंगे तो हम समझो आपका सिलेबस इनकम्प्लीट रह जाएगा। तो अगर इन सारी बातों पर आप ध्यान दे लेंगे तो समझो कि आपको पूरा सिलेबस कंप्लीट करने में बड़ी आसानी होगी। दूसरे आते हैं वैदिक काल में, ठीक। तो चारों वेदों से संबंधित बातें, जो भी प्रमुख बातें हैं कि ये जैसे, ये वेद जो है, इससे संबंधित उपवेद कौन से हैं, इसमें कितने सूत्र हैं, किस कौन इसके जो है उद्गाता हैं, तो ये जो भी संबंधित बातें हैं वो। और यहाँ की जो वैदिक काल की नदियाँ हैं वह पदार्थों के वैदिक नाम, जो भी नदियाँ या पदार्थ पाए गए उनके वैदिक नाम क्या हैं, सोलह संस्कारों के नाम क्या हैं, इन संस्कारों का क्रम क्या है और कौन-कौन से वैदिक देवता उस समय थे, ठीक, वैदिक काल में कौन-कौन से देवता माने जाते थे, सभा और समितियां क्या थीं, इन पर भी आपको ध्यान देना है। बस इससे ज़्यादा पढ़ने की वैदिक काल मतलब देखिए पढ़ना तो पूरा है ही है, लेकिन कहना कि परीक्षा के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको जल्दी जल्दी रिवीजन आप कैसे कर पाएँ, तो हम वो बात कर रहे हैं आपसे। ये बात आर ओ आर ओ के अभ्यर्थी और पीसीएस के अभ्यर्थी दोनों के लिए लागू होती है। जैसे अभी पीसीएस की परीक्षा है तो वो लोग इस पर ध्यान दें, ठीक है। जब आर ओ आर ओ की परीक्षा नज़दीक आएगी, ठीक है, तो वो लोग भी इस पर ध्यान देंगे। लेकिन जैसे अभी आर ओ आर ओ जो वाले अभी तैयारी कर रहे हैं, जिनको समीक्षा अधिकारी 2022 देना है, ठीक है, तो वो क्या करें, वो इसको थोड़ा सा और विस्तार से पढ़ लें। जिनको पीसीएस 2022 अभी देना है, इनका जस्ट अभी एग्जाम है, तो वो थोड़ा सा उसको कंसाइज करके पढ़ लें ताकि उनको सारे टॉपिक टच करना है, ठीक।
यानी कि आर ओ आर ओ के पास टाइम बॉन्ड नहीं है, लेकिन पीसीएस वालों के पास टाइम बॉन्ड है अभी, ठीक। चलिए आते हैं अगले महाजनपद, ठीक है। महाजनपद की स्थिति यानी कि कौन सा महाजनपद कहाँ था और उसकी राजधानी कहाँ पर थी, ठीक है, ये आपको याद करना है। महात्मा बुद्ध और महावीर से संबंधित जो भी स्वामी महावीर थे, तो इनसे संबंधित जो भी प्रमुख बातें हैं वो आपको मतलब बुद्ध और महावीर को आप अच्छे से पढ़िएगा आप लोग, ठीक। महावीर स्वामी और महात्मा बुद्ध, इन दोनों लोगों को आप अच्छे से पढ़ करके जाइएगा। प्रश्न यहाँ से अक्सर हमेशा मिलते हैं, हर साल पूछा जाता है। मौर्य व गुप्त काल में आ जाइए, ठीक है। मौर्य मौर्य शासक, गुप्त शासक और अन्य शासक हैं, ठीक है। इन सभी शासकों का क्रम क्या है, बहुत जरूरी है, क्रम लगाइएगा सबसे, ठीक। और इन, इन शासकों ने कौन-कौन सी उपाधियां धारण की थी और इन शासकों के जो कौन-कौन से अभिलेख हैं, स्पेशली अशोक के जो अभिलेख हैं और अशोक ने कौन-कौन सी उपाधियां धारण की थी और अशोक से संबंधित बातें और अशोक से संबंधित जितने भी अभिलेख हैं, ठीक है, वो सारे अभिलेख, प्रशासनिक विभागों के नाम, चाहे वो मौर्य काल हो चाहे गुप्त काल हो, किस प्रशासनिक विभाग का नाम कौन सा था और इससे संबंधित कौन सी समितियां थीं और उनके कार्यक्षेत्र कौन-कौन से थे, कहाँ-कहाँ पर वो काम करती थीं, ये आपको अच्छे से पढ़ लेना है। आगे आते हैं कुषाण काल में, ठीक है। तो यहाँ पर स्वर्ण सिक्के से संबंधित यानी किसके शासनकाल में जारी किए गए, सबसे ज़्यादा किस मतलब किसने जारी किए, फिर किस सर्वाधिक किसके शासनकाल में जारी हुए, और सातवाहन काल और गौतमी पुत्र सातकर्णी के बारे में पढ़ लेना है, और जो भी इस कुषाण काल के जो भी शासक हुए हैं उन्होंने कौन-कौन सी उपाधियां धारण की हैं और उनके कौन-कौन से अभिलेख हैं, ये इन पर भी आपको एक नज़र डाल लेनी है, ठीक है। कभी-कभी प्रश्न आ जाता है। हर्षवर्धन को देख लेना है, चोल वंश में विशेषता राजेंद्र चोल को आपको देखना है, इनके, इनके जो है चोल वंश का क्या प्रशासन था और मंदिर जो है, जो, जो भी इन्होंने, हर, इनके जो चोल वंश के काल में या जो है पल्लव वंश के काल में जो भी मंदिर वगैरह बनवाए गए हैं, जिन पल्लव वंश में शासकों द्वारा बनवाए गए मंदिर, ठीक है, तो जितने मंदिर बनाए गए हैं वो किस शैली में हैं और कौन कितना पुराना है ये मंदिर, और उनका सन भी याद रखिएगा क्योंकि कभी-कभी क्रम पूछ लिया जाता है, ठीक। दिल्ली सल्तनत में आपको जो भी वंशों का क्रम है, ठीक है, तो दिल्ली सल्तनत में आपको अच्छे से पढ़ना है। खिलजी प्रशासन के बारे में आपको अच्छे से देख लेना है। तो दिल्ली सल्तनत में जितने भी वंश हुए हैं, चाहे वो गुलाम वंश हो और चाहे वो खिलजी वंश हो, लोधी वंश हो, जैसे एक मैंने इसका ट्रिक बनाया था कि गुलाब खिले तो सांस लो, ठीक है, गुलाम मतलब गुलाब गु से गुलाम वंश, और खिले मतलब खिलजी वंश, सांस मतलब सैयद वंश, और लो मतलब लोधी वंश, ठीक है। तो गुलाम, खिलजी, सैयद, लोधी, ठीक है, इस प्रकार मैंने क्रम बनाया था। आप लोग भी थोड़ा सा ट्रिक लगा के उनका सन वगैरह लिख करके अपना क्रम बना सकते हैं याद करने के लिए, ठीक है।
चलिए आगे बढ़ते हैं, मुगल काल पे आते हैं। क्या क्या पढ़ना है बाबर के बारे में, हुमायूं, अकबर और औरंगजेब, इन चारों शासकों को आपको अच्छे से पढ़ लेना है। इनके काल में कौन-कौन से प्रमुख युद्ध हुए हैं और उनका सन क्या था और कौन जीता कौन हारा था या कोई संधि वगैरह हुई थी, इसको भी आपको अच्छे से पढ़ लेना है। और इनके जो प्रशासनिक विभाग थे उनका नाम क्या था, इस पर आपको एक नज़र जरूर डाल लेनी है। यहाँ से प्रश्न आपके पूछे जाते हैं। मुगल वंश में यही चार प्रमुख शासक हुए हैं, बाबर, हुमायूं, अकबर और औरंगजेब। ठीक है, औरंगजेब पर भी आपको बहुत फोकस करना है। तो इस तरह से आपका जो है मुगल प्रशासन वगैरह पूरा कंप्लीट हो जाएगा। अब थोड़ा सा आते हैं हम लोग आधुनिक की तरफ बढ़ते हैं। समाज सुधार आंदोलन संस्थाएँ व संस्थापक, ठीक, कौन कौन से समाज सुधार आंदोलन, जैसे कि राजा राम मोहन राय हैं, दयानंद सरस्वती हैं, तो इनकी संस्थाएँ कौन सी थी, इन्होंने कौन कौन से कार्य किए इससे संबंधित, ठीक है, और इनके संस्थापक कौन थे। फिर आपके आते हैं किसान व जनजातीय विद्रोह, इनका सन वगैरह देख लीजिएगा, और जो किसान या जनजातीय विद्रोह हुए हैं वो किस लिए हुए हैं, और कुछ उस समय राजनीतिक संस्थाएँ भी थीं, कुछ सोसाइटी वगैरह भी थीं, तो उन पर भी आपको ध्यान देना है। विभिन्न कमेटियों का क्रम, जो कमेटियाँ से या जो संस्थाएँ बनाई उनका क्रम था, क्रम क्या था, और जो भी आंदोलन हुए, चाहे वो किसान आंदोलन हो चाहे वो जनजातीय आंदोलन हो, तो इनका क्रम क्या था, तो ये भी अक्सर जो है मतलब डेट मिलाने को चार एक जो है एक साइड चार वो दिए होते हैं मतलब आंदोलन, और दूसरी साइड उनका सन दिया होता है कि जो है किस सन में कौन सा आंदोलन हुआ था, तो इस पर आपको ध्यान दे लेना है। और इसके बाद आपको प्रमुख वायसराय, ठीक है, और उनके कार्य सारे नहीं पढ़ने हैं, जो बहुत प्रमुख हैं। आप इतिहास की कोई भी किताब देखेंगे तो प्रमुख वायसराय लिखे हुए हैं, उन पर आपको ध्यान देना है। प्रमुख पत्र पत्रिकाएँ और उनसे संबंधित कौन-कौन से व्यक्ति थे, और अठारह सौ सत्तावन की क्रांति, बंगाल विभाजन, ठीक है, और गांधी युग का आपको बहुत अच्छे से पढ़ना है, ठीक। गांधी जी से संबंधित जितने भी आंदोलन थे, चाहे वो असहयोग आंदोलन हो, भारत छोड़ो आंदोलन हो, ठीक है, या फिर आपका सबने अवज्ञा आंदोलन हो, दांडी मार्च है, और जो जैसे पूना पैक्ट है, और जो भी समझौता थे, सांप्रदायिक पंचाट है, और मतलब स्वदेशी आंदोलन, तो गांधी जी से संबंधित जो भी चीज़ें हैं उनको आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ के जाइएगा। यहाँ से प्रश्न जो है मतलब दो चार प्रश्न आपको रखे ही मिलेंगे, तो गांधी जी को आपको बिल्कुल भी नहीं छोड़ना है। और उन्नीस सौ सैंतालीस तक जो भी आज़ादी हो गई उस तक आपको जो है पढ़ना है अच्छे से। और इससे संबंधित जो भी जो है आ, कुछ डेट हैं तो उनको भी कुछ योजनाएँ थी तो वो भी जैसे कि वेबल योजना है, माउंटबेटन योजना है, है ना, तो इन पर भी आपको थोड़ा सा ध्यान दे लेना है। तो इस तरह हमारी जो है हिस्ट्री देखिए काफ़ी कंप्लीट हो गई है, मतलब थोड़ा बड़ा सिलेबस तो है ही है। अब हम लोग आते हैं भूगोल पर, यानी कि ज्योग्राफी पर। इंडिया और वर्ल्ड दोनों यहाँ पर हम लोग शामिल करेंगे एक साथ, ठीक है। देखिए हम पूरा ना कि क्रम वाइज एकदम से जैसे इंडेक्स दिया होता है ऐसे हम नहीं चल रहे हैं, हम चल रहे हैं कि हमें किन किन जो मेन टॉपिक है उसके सब टॉपिक हैं, तो हमें उसमें क्या-क्या पढ़ना है ये आपको हम बताना है, ठीक है। बाकी पूरा सिलेबस तो क्या मतलब किताब लो और पूरा सिलेबस छाप दो, हाँ ये पढ़ लो ये पढ़ लो, कोई मतलब नहीं है, ठीक है। लेकिन हमें क्या करना है, हमें आपको उन उन बिंदुओं पर हिट करना है जहाँ पर आपको विशेष फोकस की आवश्यकता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं।
भारत के पर्वत और उनकी स्थिति, ठीक है। सबसे पहले चैप्टर तो ये भारत की अवस्थिति और विस्तार, तो इस चैप्टर को चैप्टर को आप लोग जरूर देख लें कि कहाँ तक, जैसे कि दक्षिणतम बिंदु कौन सा है, उत्तरतम कौन सा है, ठीक है, पूर्वी और पश्चिमी सारे बिंदु है ना, और इसकी अवस्थिति कहाँ से कहाँ तक है, ये सब देख लें। फिर जो भारत के पर्वत चोटियाँ हैं उनकी स्थिति क्या है, और जितने ही पर्वत हैं उनकी सर्वोच्च चोटी क्या है, ठीक है, यानी कि भारत की जो प्रमुख चोटियाँ हैं उन पर आपको ध्यान देना है। जो नदियाँ हैं, उत्तर भारत की नदियाँ और दक्षिण भारत की नदियाँ दोनों देखना है, उनके उद्गम स्थल कहाँ पर हैं, सहायक नदियाँ कौन-कौन सी हैं, और उनका उत्तर से दक्षिण या फिर पूर्व से पश्चिम जो भी मतलब क्रम है उनका जरूर देखिएगा। दाएँ किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, बाएँ किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है, कहाँ से निकलती है, कहाँ विलीन होती है, ये सारी चीज़ें आपको देखनी है नदियों के बारे में, कौन सबसे बड़ी है, उत्तर भारत की सबसे बड़ी, दक्षिण भारत की सबसे बड़ी, ठीक है। तो इस तरह से आपको नदियों के बारे में पढ़ना है। और उससे संबंधित जो भी नदियों पर जलप्रपात वगैरह बने हुए हैं या नदियों पर बांध बने हुए हैं या कोई परियोजना है, तो ये पर ये भी साथ में आपको देख लेना। चूँकि अगर नदी आप पढ़ रहे हैं तो फिर नदी किनारे मान लो कोई परियोजना है या कोई बांध बना हुआ है तो उसको भी आपको पढ़ना ही है, छोड़ देंगे नहीं, ठीक है। तो इसलिए वो भी साथ में आपका इंक्लूड रहेगा इसी में। भारत के प्रमुख दर्रे हैं, चाहे वो महाराष्ट्र के दर्रे हों, उत्तर भारत के दक्षिण, कोई भी दर्रे हों, आपको सब पढ़ने हैं। जम्मू कश्मीर में बहुत सारे दर्रे हैं, पीर पंजाल है और भोरघाट, पालघाट, ये सब केरल और महाराष्ट्र वगैरह में है। भारत की जो प्रमुख जनजातियां हैं, कौन से राज्य में कौन सी जनजाति रहती है, सर्वाधिक जनजाति की संख्या क्या है, और जो प्रमुख जनजातियां हैं उनकी थोड़ा सा कल्चर भी आपको देख लेना है, है ना। तो ये भी परीक्षा में पूछे जाते हैं। वर्ल्ड में अगर आप देखें तो महाद्वीपों की स्थिति, जो हमारे सात महाद्वीप उनकी स्थिति कहाँ कहाँ पर है, किससे कौन से देश लगते हैं, अगर आप ये थोड़ा सा याद कर लेंगे तो अच्छी बात है। कर्क रेखा, विषुवत रेखा, भूमध्य रेखा, मकर रेखा, ठीक है, और इन पर जो पड़ने वाले देश है किन किन देशों से होकर गुजरती है, ठीक है, कौन सा देश दाएं है, कौन सा देश बाएं है, कौन सा उसी रेखा पर स्थित है, ठीक। तो ये जो है क्रम भी आपको देख लेना है। हमारे जो महाद्वीप हैं उसमें जो पर्वत श्रेणियाँ हैं, पर्वत चोटियाँ, सबसे ऊंची चोटी कौन सी है, और जो नदियाँ, ठीक है, महाद्वीपों में जो नदियाँ हैं, कौन सी नदी मकर रेखा को, कौन सी कर्क रेखा को एक बार काटती, दो बार काटती, छः बार काटती, पंद्रह बार काटती है, ये सब आपको पढ़ लेना है, ठीक है। नदियों के किनारे कौन सी नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है विश्व के, तो ये भी आपको पढ़ना है। प्रमुख झीलें भारत के संदर्भ में भी और विश्व के संदर्भ में प्रमुख झीलें, ज्वालामुखी पर्वत, ठीक है, कौन से सुसुप्त है, कौन सा सक्रिय है, ये सब पढ़ना है। उनकी लोकेशन कहाँ कहाँ पर स्थित है और प्रमुख हवाएं, ठीक है, पवनें वगैरह जो भी हैं तो उनको पढ़ लेना है। जलधाराएँ, गर्म जलधारा, ठंडी जलधारा, प्रमुख सागर और महासागर, और विश्व के संदर्भ में जनजातियाँ, ठीक है, ट्राइब्स, ये आपको भी इतने पढ़ने हैं। तो इस तरह आपका भारत का भूगोल और विश्व का भूगोल हो जाएगा कंप्लीट, ठीक है। दो विषय हमारे कंप्लीट हो गए हैं। तीसरे विषय को ओर चलते हैं जिसका नाम है भारतीय संविधान एवं राज्य व्यवस्था।
ठीक है, प्रस्तावना प्रमुख है, प्रस्तावना में जो भी संशोधन हुए हैं, जो भी नए शब्द जोड़े गए हैं, उनको आप लोग जरूर पढ़िएगा, याद रखिएगा, ठीक है। और आपका मूल अधिकार हो गया, राज्य के नीति निर्देशक तत्व हो गए और मूल कर्तव्य, इस पर आपको ध्यान देना है। बाईस भाग आपको सारे नहीं पढ़ने, जो प्रमुख हैं, जो परीक्षा में पूछे जाते हैं उन पर आपको ध्यान देना। प्रमुख भाग, अनुसूचियां सारी याद करनी है, अनु कुछ जो प्रमुख अनुच्छेद हैं, ठीक है, या इनसे संबंधित जो भी अनुच्छेद हैं वो भी आपको पढ़ने हैं। संसद में आपका जो है लोकसभा, राज्यसभा, राष्ट्रपति, विधानमंडल, ठीक है, प्रधानमंत्री, मुख्यमंत्री, राज्यपाल, ठीक है, इतना आपको पढ़ना है। प्रमुख चीज़ें, पूरा कंप्लीट नहीं पढ़ना है, प्रमुख पढ़ना है। न्यायपालिका में आपको सुप्रीम कोर्ट और हाई कोर्ट, अधीनस्थ न्यायालय भी देख लेना आपको थोड़ा सा। पंचायती राज आप देखिएगा, महान्यायवादी, कैग और प्रमुख समितियां जैसे कि लोक लेखा समिति है, ठीक है, या जो अस्थायी समितियां हैं, स्थायी समितियां हैं, बहुत सारी समितियां बनती हैं, उनको आप देख लेना है। प्रमुख संविधान संशोधन कौन कौन से हुए, जितने अभी तक जो करंटली पाँच छः संशोधन हुए हैं, तो उनको आप लोग विशेषता देख लीजिएगा। तो इतना सब जो मतलब पॉलिटी में आपको पूरा नहीं पढ़ना है इतना, मतलब फिलहाल पीसीएस बाईस की यानी कि बारह जून की दृष्टि से आपको इन इन चीज़ों पर फोकस करना होगा, ठीक। इसके बाद अर्थव्यवस्था, ठीक है, अर्थव्यवस्था के लिए, ठीक, अर्थव्यवस्था में आपको जितनी सारी पंचवर्षीय योजना अभी तक बनी है सारी आपको पढ़ लेनी है, उनके उद्देश्य क्या थे और किस वर्ष वो रही हैं, जारी बना बनाई गई हैं, और उनके यूज बीच में अगर कोई योजना अवकाश है तो उस पर भी आपको ध्यान दे लेना, ठीक है। प्रमुख क्रांतियां कौन कौन सी थी, नीली क्रांति, हरी क्रांति, गोल क्रांति, सफ़ेद क्रांति, लाल क्रांति, सब, ठीक है। बजट आपको केंद्र सरकार का बजट पढ़ लेना है, उत्तर प्रदेश सरकार का अभी आया नहीं है, आएगा वैसे ही आपको हम पढ़ा देंगे। फिलहाल आप पुराना बजट देखिएगा यूपी वाला। आर्थिक समीक्षा जो नई आ गई है इक्कीस बाईस की वो, और जो करंट के डेटा हैं फलों के, सब्जियों के, खनिज के, बागवानी के, मत्स्य के, रेशम के, ये सारी चीज़ें जो आपको देखनी है, ठीक है। हालांकि जो भी करंट की चीज़ें वो तो हम आपको ग्रुप में प्रोवाइड कर ही देते हैं, ठीक है। जैसे इस नंबर पे आप जो है जा करके एक कॉल करिएगा, मैसेज करिएगा, जैसे जीएस के सारे नोट्स हैं, प्री के, मेंस के और current affairs है, तो सब कुछ आपको वहाँ पर मिल जाएगा, ठीक है। चलिए विज्ञान पर आते हैं, साइंस। विभिन्न फिजिक्स में देखेंगे आप विभिन्न मापक केंद्र जैसे कि एमीटर है, एनीमोमीटर है, बहुत सारी मतलब हाइग्रोमीटर है, मतलब जैसे कि लंबाई नापने के, ऊंचाई नापने के, आर्द्रता नापने के, ठीक है। तो ये बैरोमीटर, मतलब कि जितने भी यंत्र हैं, ठीक है, सबको आपको अच्छे से पढ़ लेना है। आप जैसे साइंस का आप घटना चक्र लेंगे ना, तो साइंस का अगर आप घटना चक्र पढ़ लेते हैं तो समझो आपका साइंस कंप्लीट हो गया, ठीक है। बाकी साइंस का जो हमारा नोट्स है वो तो और ही बेहतर है, घटना चक्र से भी बेहतर है, जो मैंने खुद बनाया हुआ है, तो उसको आप लोग अगर पढ़ेंगे तो मुझे लगता है कि फिजिक्स, केमिस्ट्री और बायोलॉजी में अगर आपने पढ़ लिया अच्छे से तो शायद आपका कोई प्रश्न गलत नहीं होने वाला, चाहे वो करंट से रिलेटेड पूछा जाए, चाहे वो ट्रेडिशनल हो, कोई भी हो, ठीक। मतलब कि चूंकि साइंस का मैं टीचर रहा हूँ शुरू से, साइंस और साइंस टेक हम पढ़ाते थे हमेशा ही, प्री और मेंस के लिए, पीसीएस मेंस के लिए हो, चाहे आईएएस मेंस के लिए हो, टेक्नोलॉजी में पढ़ाते थे जब मैं था इलाहाबाद में, और इलाहाबाद और दिल्ली में क्लास हमारी लगती थी तो हम जो है साइंस टेक पढ़ाते थे, स्पेशली पीसीएस मेंस और आईएएस मेंस दोनों के लिए, ठीक है। तो साइंस तो हमारा बिल्कुल फेवरेट विषय रहा है। हाँ, प्रमुख रोग यानी कि मनुष्य में होने वाले रोग और पौधों में होने वाले रोग, ठीक है, और उनके कारक, और जो प्रमुख खोजें हैं, चाहे वो को, कोई भी किसी प्रकार की, चाहे वो मतलब चाहे वो विटामिन्स की खोज हो, चाहे वो इंसुलिन की खोज हो, हार्मोन की खोज हो, या फिजिक्स में जो खोजें हैं, ठीक है, आ, मतलब कि टीवी की खोज है, रिवाल्वर की है, मशीन की है, मतलब कुछ भी जितनी भी खोजें हैं वो आप लोग पढ़िएगा, खोज करता, ठीक। विटामिन सारे आपको पढ़ने, उनके वैज्ञानिक नाम, उनकी कमी से होने वाले रोग, अधिकता से होने वाले रोग, ठीक। ब्लड ग्रुप जितने भी है सारे पढ़ना है, आर एच फैक्टर देख लेना है। फिजिक्स उसमें केमिस्ट्री में समस्थानिक और उनके उपयोग क्या क्या हैं, हार्मोन्स, एंजाइम, स्रावित अंग वगैरह, ये सब जो आपको अच्छे से पढ़ लेना है। तो साइंस जो है आप चाहें तो घटना चक्र पढ़ सकते हैं, और घटना चक्र नहीं पढ़ना चाहते हैं तो आप मेरा नोट्स पढ़ सकते हैं। उसके लिए आपको इस नंबर पर संपर्क करना होगा। पर्यावरण में देख लेते हैं, बहुत सारे टर्म्स हैं, उनके प्रवर्तक हैं, किन्होंने कौन सा टर्म दिया है, ठीक है, तो वो पढ़ना है। जो प्रमुख पर्यावरणीय समझौते हुए हैं, चाहे वो क्योटो प्रोटोकॉल हो, ठीक है, और ओजोन से संबंधित आपका मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल है, और बहुत सारे समझौते हुए हैं, बहुत सारे सम्मेलन हुए हैं, जैसे कि पर्यावरणीय पर्यावरणीय सम्मेलन हुए हैं, उनका स्थान कहाँ पर हुए हैं, किस वर्ष हुए हैं, ये सब आप आराम से जो है देख सकते हैं, ठीक है। पर्यावरण का नोट्स भी हमने काफ़ी अच्छा बनवाया है, तो उसे भी आप लोग ले सकते हैं पढ़ने के लिए। जो प्रमुख विश्व विरासत स्थल हैं और अभी कौन से हाल ही में जोड़े गए हैं, आर्द्रभूमियाँ हैं, रामसर स्थल है, नेशनल पार्क हैं, ये सब आपको पढ़ना होगा। प्रदूषक कितने प्रकार के होते हैं, उससे संबंधित कौन कौन से रोग हैं, पर्यावरणीय आंदोलन कौन सा हुआ, जैसे चिपको आंदोलन हुआ और बहुत सारे आंदोलन हैं, ध्वनि प्रदूषण आपका हो गया, तो ये सब आपको पढ़ना है पर्यावरण के अंतर्गत, ठीक है। यहाँ से आपका इतना अगर आप पढ़ लेंगे तो आपका एनवायरनमेंट और इकोलॉजी खत्म हो जाएगा और कोई प्रश्न आपका बाहर जाने वाला नहीं है। अब आते हैं, ये तो आप पढ़ लिया ठीक है, लेकिन इसके अलावा अगर आपने ये चीज़ें नहीं पढ़ी तो आपका जीवन में कोई प्री होगा ही नहीं, ये सोच लीजिए, ठीक है। तो यूपी स्पेशल यानी कि उत्तर प्रदेश विशेष आपको पढ़ना ही है। current affairs पर आपको बहुत ही फोकस करना पड़ेगा। आप कम से कम जो है दो मैगजीन पढ़िए और उन दो मैगजीनों को अच्छे से बिल्कुल मतलब एकदम कॉन्टिन्यू तरीके से पढ़िए, मतलब दो तीन बार रिवीजन करके पढ़िए, ठीक है। जनगणना आपको भारत की जनगणना, यूपी की जनगणना और नगरीकरण आपको पढ़ना है।
बजट यूपी का, भारत का आर्थिक समीक्षा, करंट का डेटा जो भी है, भारत परिस्थिति रिपोर्ट है और जो भी वर्तमान में अन्य रिपोर्टें आई हुई हैं, तो इन सब का अध्ययन आपको करना होगा, ठीक है। तो इतनी सारी चीज़ें आपको पढ़नी है और इतनी सारी चीज़ें आपको जो भी आपके सोर्सेज हों, जो आपने अभी तक नोट्स बनाए हों, उनसे आप लोग पढ़ सकते हैं। नहीं तो आप लोग हमारे यहाँ से नोट्स भी ले सकते हैं, जीएस के वगैरह पूरा कंप्लीट, पीसीएस के लिए भी और आरओ के लिए भी 6393350769, ठीक, इस नंबर पर जाके कॉल करके व्हाट्सएप पे संपर्क करके। तो इतनी सारी चीज़ें आपको दोस्तों पढ़नी है पीसीएस प्रारंभिक परीक्षा निकालने के लिए और आरओ आरओ की परीक्षा निकालने के लिए, ठीक है। पीसीएस वाले जो लोग हैं वो जल्दी जल्दी इसको रिवीजन करें, जो आर ओ ए आर ओ जिनको देना है उनके पास अभी समय है, वो लोग आराम से पढ़ें। लेकिन इन सारे टॉपिक के अलावा भी जो टॉपिक बच रहे हैं, ठीक है, जैसा मैंने इससे पहले एक वीडियो पूरा कंप्लीट सिलेबस का बनाया था पीसीएस और आर ओ के लिए, तो उसको वो लोग फॉलो करें, साथ में इसको भी फॉलो करें। तो इन दोनों वीडियो को मिला करके देखेंगे तो आपकी जो है सामान्य अध्ययन की बहुत अच्छी तैयारी हो जाएगी, ठीक है। और उम्मीद करता हूँ आप लोग पीसीएस वाले जो लोग हैं 12 जून वाले, तो वो लोग इसको फॉलो करेंगे और निश्चित ही वो इस बार सफल होकर दिखाएंगे, यानी कि मुख्य परीक्षा में सम्मिलित होंगे ही गारंटी के साथ, ठीक है। चलिए फिर मिलता हूँ नेक्स्ट वीडियो में। नमस्कार, जय हिंद।